नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel online study club में। अपने करें भी आधुनिक भारत का इतिहास और आधुनिक भारत के इतिहास में कर रहे अपने भारत परिषद अधिनियम भी। अब तक साथियों अपनों ने भारत परिषद 1909 या मार्ले मिंटो अधिनियम पढ़ लिया है। अब उसके बाद देखते हैं 1919 का भारत परिषद अधिनियम या इसे बोलते हैं मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम भी। ये क्या था, इसके आने के क्या रीजन रहे थे, वो पढ़ते हैं भी। सबसे पहले इसका नाम भी 1919 का भारत परिषद अधिनियम, भारत परिषद अधिनियम या इसे बोलते हैं मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम, मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम भी। सबसे पहले इसके आने के रीजन क्या थे भी, कारण क्या थे। 1914 से 1918 के बीच में हुआ था प्रथम विश्व युद्ध भी। 1914 से लेकर 1918 के बीच में जो फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था, उस फर्स्ट वर्ल्ड वार ने भारतीयों ने इंग्लैंड की तरफ से सहयोग लिया, सहयोग किया था भी, यानी कि भारतीय लोग ब्रिटिश सेना में शामिल हुए थे और उन्होंने इंग्लैंड की तरफ से प्रथम विश्व युद्ध में भाग लिया था। जब प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ था तो भारतीयों के मन में एक आशा जागी थी कि जिस प्रकार हमने अंग्रेजों का साथ दिए तो ये अंग्रेज भी हमारा सहयोग करें, हमें इस शासन में हमारा सहयोग ले। जो आपका अंग्रेजी शासन था उसमें क्या लें, हमारा सहयोग लें भारतीयों का। यानी कि भारतीयों की जो भावनाएं थी, इच्छाएं थी, वो बढ़ गई थी। वो सोचने लग गए थे कि जिस प्रकार हम अंग्रेजों का साथ दे रहे हैं, विश्व युद्ध के बाद ये अंग्रेज भी हमारा सहयोग करेंगे। लेकिन अंग्रेजों के मन में तो कुछ और ही चल रहा था। उन्होंने प्रथम विश्व युद्ध के बाद भारतीयों के बारे में कुछ नहीं सोचा। अतः भारतीयों को इस चीज की बड़ी चोट लगी, आघात लगा, जो एक रीजन बन पाया जो 1919 का जो अधिनियम बना भी। एक कारण तो ये था, ठीक है। सेकंड कारण क्या था, यहाँ पे भारत में क्या था दोस्तों, एक होम रूल आंदोलन चल रहा था अभी। होम रूल आंदोलन, इसका क्वेश्चन सीधा भी आ सकता है, कब बना, 1916 में। ये क्वेश्चन भी आ सकता है भी और आए हुए भी है कि होम रूल आंदोलन की कब बना भी, 1916 में। इसमें दो व्यक्ति रहेंगे भी मोस्ट हैं, एक तो बाल गंगाधर तिलक जी, एक एनी बेसेंट भी। बाल गंगाधर तिलक ये दोस्तों वही हैं, लाल बाल पाल, यानी कि ये गर्म दल के नेता थे लाल बाल पाल, तो वही थे दोस्तों ये बाल गंगाधर तिलक जी, जो इसके क्या थे, संस्थापक थे भी। हुआ क्या, जब ये आंदोलन अपने काम कर रहा है भी, चल रहा है वो। तो एक अंग्रेज पत्रकार था भी वैलेंटाइन चिरोल। कौन था? वैलेंटाइन चिरोल, यहाँ मैंने नाम भी लिख दिया। इसने क्या कर दिया, तिलक जी के ऊपर अशांति का आरोप लगा दिया, क्योंकि इनके जो तिलक जी के विचार थे ये थोड़े उग्र थे और भारतीयों के दिमाग में ये आज़ादी की लहर दौड़ा रहे थे या उनको समझा रहे थे। तो इस चक्कर में क्या हुआ कि इन वैलेंटाइन पत्रकार था जो इनके भारतीयों के विरोध में था, उनको लगा कि ये भड़का रहा है जनता को, अतः इसके ऊपर अशांति का क्या लगा दिया, आरोप लगा दिया, अशांति का आरोप लगा दिया। तथा तिलक ने इस वैलेंटाइन पर गुस्सा निकालने के लिए क्या किया, तिलक ने इस वैलेंटाइन को सबक सिखाने के लिए वो लंदन चले गए। कहाँ चले गए? लंदन गए भी। जब लंदन गए तो वहां जाकर इस वैलेंटाइन चिरोल पर क्या कर दिया, मुकदमा फायर कर दिया, भी मुकदमा दायर कर दिया। जब ये वैलेंटाइन के ऊपर मुकदमा डालने कहाँ चले गए थे? लंदन में। भारत में जो क्या चल रहा था, होम रूल आंदोलन चल रहा था, नेतृत्व विहीन हो चुका है अभी, यानी कि इस होम रूल आंदोलन की जो पकड़ थी वो क्या हो रही है, धीरे धीरे कम हो गई थी। यानी कि इसका नुकसान किनको भुगतना पड़ता, भारतीयों को। यानी कि उसका जो नेता था कौन, बाल गंगाधर तिलक जी, वो तो कहाँ चले गए हैं केस करने के लिए लंदन में। अब भारत में जो आंदोलन चल रहा है ये वो क्या हो गया था, अपने नेता के भाव में कमजोर हो गया था। एक कारण यहाँ पे ये भी उभर के सामने आता है भी, ठीक है। नेक्स्ट भी ब्रिटिश जो पीएम है, ब्रिटेन पे क्या था कि ब्रिटिश में एक पीएम था भी, उसका नाम था लॉयड जॉर्ज। क्या नाम था? Lloyd George. इस लॉयड जॉर्ज ने क्या किया, भारतीयों को सांत्वना देने के लिए, सांत्वना देने के लिए एक एडविन मोंटेग्यू को भारत का सचिव नियुक्त कर दिया। अब जो पीएम था ये लॉयड जॉर्ज ब्रिटेन में बैठा है, तो उसको लगा कि भारतीय क्या हो रही हैं, उग्र हो रहे हैं अभी। अस इस उग्रता को दबाने के लिए उन्होंने क्या किया, मीठी गोली देने के लिए वहां एक अधिकारी था जिसका नाम क्या था, मोंटेग्यू। पूरा नाम रह जाए तो अच्छी बात है, एडविन मोंटेग्यू, इसको भारत सचिव नियुक्त कर दिया। भारत सचिव क्या कर दिया गया था, नियुक्त कर दिया था। अतः इस मोंटेग्यू ने ब्रिटिश संसद में घोषणा कर दी। क्या घोषणा की? मोंटेग्यू ने ब्रिटिश संसद में कहा कि शिक्षित भारतीय जो क्या हैं, पढ़े लिखे भारतीय भी, भारतीयों की मांग निसंदेह उनका अधिकार है कि जो पढ़े लिखे भारतीय वर्ग है उनकी जो डिमांड्स है वो क्या है, उचित है, सही है, अतः उनमें उनका अधिकार मिलना चाहिए, अतः उन्हें क्या मिलना चाहिए, अधिकार मिलना चाहिए। यानी कि मोंटेग्यू ने भारतीय पक्ष में कहा कि यदि भारतीय जो शिक्षित वर्ग है, यदि इन भारतीय शिक्षित वर्ग को उनका हक ना मिला तो कहीं ना कहीं ब्रिटिश संसद को नुकसान उठाना पड़ सकता है, अतः उनकी जो मांगे हैं वो जायज उनको दे देनी चाहिए भी। अतः 1919 का जो एक्ट है इसके इफेक्ट पढ़ते हैं थोड़े से कि जो एक्ट था वो 20 अगस्त 1917 को, 20 अगस्त 1917 को हाउस ऑफ कॉमन्स, अब हाउस ऑफ कॉमन क्या है, जैसे कि दोस्तों भारत में संसद है उसमें दो सदन है भी, तो इस प्रकार इंग्लैंड की जो संसद है, पार्लियामेंट है, उसमें एक सदन कौन सा है, हाउस ऑफ कॉमन्स में मोंटेग्यू ने इसकी घोषणा कर दी। यानी कि इस एक्ट की घोषणा मोंटेग्यू ने कब की थी, 20 अगस्त 1917 को। कहां की थी, हाउस ऑफ कॉमन्स, इंग्लैंड की संसद के एक सदन में भी उसकी घोषणा कर दी, जिसे 23 दिसंबर 1919 को सम्राट की स्वीकृति मिल गई भी, यानी कि 23 दिसंबर 1919 को इस एक्ट की क्या मिल गई थी, स्वीकृति। और यह एक्ट भारत में 1921 में लागू हो गया था अभी। यह एक्ट कब लागू हुआ था, 1921 में, ठीक है। कौन सा एक्ट लागू हुआ था, 1919 का। हालांकि दोस्तों 1919 एक्ट नाम से ही जाना जाता है, लेकिन भारत में पूर्णतः कब लागू होगा ये, 1 अप्रैल 1921 को। वो भी दोस्तों 1 अप्रैल में कब कैसे लागू होगा, एक भारत में बहुत कह सकते हैं अभी द्वैध शासन, यहाँ पे क्या आ जाएगा, द्वैध शासन आएगा। अभी नेक्स्ट में लिखा वहां पढ़ेंगे द्वैध शासन के बारे में थोड़ा सा, फिर इसको इतने पढ़ते हैं कि कब लागू होता, 1 अप्रैल 1921 को भी। फिर इस एक्ट में उन्हें यह सोच रखी गई थी कि जो भी भारत के प्रभावशाली वर्ग है उनको ब्रिटिश का समर्थन रखा जाए। यानी कि इस एक्ट में छुपी बात क्या थी, ऊपर से तो ये कहते थे कि हम भारत के पक्ष में हैं, भारतीयों को उनकी डिमांड्स मान लेनी, भारतीयों की डिमांड मान लेनी चाहिए, उनकी जो डिमांड्स है उनको लागू करना चाहिए। लेकिन अनमें अंदर सोच क्या थी कि मान लो अगर भारतीय उग्र हो रहे हैं, उनको शांत करने के लिए क्या करें, एक ऐसी मीठी गोली दे दें जिससे वो एक प्रकार क्या हो जाए, शांत हो जाए। मतलब जो क्या था, जो पढ़ लिखे विद्वान लोग थे भारतीयों में, उनमें क्या था कि यदि अंग्रेज उन पढ़े लिखे व्यक्तियों का सहयोग ले लें, पढ़े लिखे व्यक्तियों का सहयोग ले लें, तो यदि भविष्य में कोई ऐसी मुद्दा या ऐसी आंदोलन उठता है जो भारतीयों की तरफ से अंग्रेजों के विपक्ष में किया जाए, तो वो उस प्रभावशाली वर्ग का सहयोग लेकर उस मुद्दे को ठंडा कर सकें भी। ये उनकी क्या थी, आंतरिक सोच थी भी। नेक्स्ट, और इस अधिनियम में पहली बार क्या गया था, उत्तरदायी शासन की स्थापना कर दी गई थी भी। उत्तरदायी शासन की स्थापना किसके लिए, तनाव को कम करने के लिए। यानी कि भारत क्या था, उग्र हो चुका था, भारतीय उग्र थे, उनको शांत करना था।
अतः ब्रिटिश संसद ने कह दिया कि जो भी वर्क, जो भी हमारे द्वारा से कानून बनाए जाएंगे हम उसके लिए पूर्णतः क्या हैं, उत्तरदायी है भी। यानी भारत में एक उत्तरदायी शासन की स्थापना क्यों कर दी गई थी कि भारत में जो शांति कम हुई है, तनाव कम हुआ है, तनाव कम करने के लिए, शांति बनाने के लिए, शांति बढ़ाने के लिए क्या कर दिया गया था, इस उत्तरदायी शासन की स्थापना कर दी गई थी भी। नेक्स्ट, प्रांतों में द्वैध शासन की स्थापना मोस्ट मोस्ट रहेगा भी। यह क्वेश्चन जरूर आता है भाई, किस अधिनियम में द्वैध शासन की स्थापना की गई थी प्रांतों के अंदर, वो था 1919 का मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम भी। तीन क्वेश्चन मोस्ट है दोस्तों, एक तो 1909 का मार्ले मिंटो अधिनियम में मुस्लिमों के लिए अलग से निर्वाचन प्रणाली, 1919 का प्रांतों में द्वैध शासन, और 1935 में आ जाएगा दोस्तों केंद्र में द्वैध शासन। ये तीन क्वेश्चन मोस्ट है अभी, तो इसमें कौन सा मोस्ट रहेगा कि प्रांतों में क्या कर दिया था, द्वैध शासन स्थापित कर दिया गया था अभी। इस द्वैध शासन के जनक कौन थे? तो लियो, लियोनिन कार्टिस। इसके जनक कौन थे? लियोनिल, लियोनिल कार्टिस भी। लियोनिड कार्टिस के क्या थे? इस द्वैध शासन के जनक थे भी। द्वैध का अर्थ क्या होता है? दोहरा शासन। द्वैध शासन का अर्थ क्या होगा? दोहरा शासन भी, ठीक है। नेक्स्ट, अब प्रांतों में जो दोस्तों द्वैध शासन था वो किस प्रकार वर्क करता है वो देखते हैं कि प्रांतों में जो द्वैध शासन है इसमें कानून निर्माण का किसका था? गवर्नर का। यानी कि ब्रिटेन में सबसे बड़े कौन थे? महारानी या सम्राट। उस महारानी या सम्राट नीचे अंडर में कौन काम करता था? भारत सचिव। भारत सचिव और जो सम्राट है ये तो इंग्लैंड में बैठे काम कर रहे हैं। फिर था भारत सचिव के नीचे पद था गवर्नर जनरल का या वायसराय का, ये भारत की सबसे बड़ी पोस्ट थी। और गवर्नर जनरल या वायसराय के अंडर में कौन काम कर रहा था? गवर्नर पद भी। ये कहाँ काम, काम कर रहे थे? प्रांतों में या राज्यों में। तो प्रांतों में क्या लगा हुआ था? द्वैध शासन। पूरे भारत की बात नहीं हो रही है अभी, केंद्र की बात नहीं हो रही है कि प्रांतों में राज्यों में क्या हुआ था? द्वैध शासन। अब प्रांतों का जो द्वैध शासन था, प्रांत किसके प्रति उत्तरदायी था? तो गवर्नर के प्रति। यानी कि कानून निर्माण का किसको था? गवर्नर को भी। किसको था? गवर्नर को। इसमें दो प्रकार के विषय थे भी, एक तो थे आरक्षित विषय, एक थे हस्तांतरित विषय भी। एक तो थे आरक्षित विषय, एक थे हस्तांतरित विषय। जिनमें जो आरक्षित विषय है ये तो उत्तरदायी थे गवर्नर के प्रति। किसके प्रति उत्तरदायी थे? <clears throat> गवर्नर के प्रति। और जो हस्तांतरित विषय थे ये थे विधान परिषद के प्रति उत्तरदायी भी, ठीक है। अब इस विषयों में कुछ मैंने विषय लिखे हैं, जैसे कि आरक्षित विषय कौन कौन से थे, जैसे कि जेल है, पुलिस, वित्त, सिंचाई, न्याय, भू राजस्व। फिर रिपीट करते हैं, जेल, पुलिस, वित्त, सिंचाई, न्याय, भू राजस्व, ये तो थे आरक्षित विषय। और एक थे दोस्तों हस्तांतरित विषय, एक जैसे कि स्थानीय स्वशासन, शिक्षा, अस्पताल, कृषि, उद्योग, ये क्या थे सारे हस्तांतरित विषय भी। इस प्रकार ये इस चीज को बांट दिया गया अभी। फिर प्रांतों में जो द्वैत शासन प्रणाली थी वो कब लागू हुई थी? 1 अप्रैल 1921 को भी। जो प्रांतों में द्वैत शासन था ये कब लागू हुआ था? 1 अप्रैल 1921 को भी। और कब तक लागू रहेगा ये? ये 1935 के अधिनियम के तहत 1937 तक लागू रहेगा। ये 1935 के अधिनियम के तहत 1937 तक लागू रहेगा। यानी कि भारत में लागू कब हुआ था? 1921 में, और बंद कब हो जाएगा? 1937 में भी। यानी कि उन्नीस सौ पैंतीस से लेकर, सॉरी, इक्कीस से लेकर 1937 तक यह नियम लगा रहेगा भी, ठीक है ना। अब देखते हैं अपने भी इन प्रांतों में जो द्वैत शासन लगे किन किन प्रांतों में लगे। ये मोस्टली दोस्तों 8 प्रांतों में लगे अभी। द्वैत शासन कितने प्रांतों में लगे? 8 प्रांतों में लगे। कौन कौन से लगता है उसको देखते हैं। 8 प्रांत कौन कौन से थे? यानी कि अंग्रेजों ने यह सोच रखा था कि भारतीयों को एक नहीं होने देना, उस एकता को रोकने के लिए वो नए से नए नियम लेके आ रहे हैं। इस जो अधिनियम होगा दोस्तों 1919 का अधिनियम, इसकी जांच करने के लिए भी एक अधिनियम बनाते हैं ये, ये बनता है saiman commession आयोग। वो कैसे आएगा वो इसके बाद पढ़ेंगे अपने। पहले ये देखते हैं कि इन प्रांतों में जो द्वैत शासन था वो कहाँ कहाँ लगा है पहले, ठीक है, पहले वो देखते हैं। अब जो द्वैत शासन था वो किन किन राज्यों में लगा था वो देखते हैं। जो प्रांतों में द्वैत शासन लगा था वो 8 प्रांतों में लगा था भी। वो 8 प्रांत कौन कौन से थे वो देखते हैं। एक तो था बंबई, पंजाब, मध्य प्रांत, असम, बंगाल, बिहार, संयुक्त प्रांत और मद्रास। फिर रिपीट करते हैं, द्वैत शासन जो लगा था वो 8 प्रांतों में लगा था, 8 राज्यों में लगा था अभी। एक तो था बंबई, पंजाब, मध्य प्रांत, असम, बंगाल, बिहार, संयुक्त प्रांत और मद्रास। अब जो केंद्र था, केंद्र में क्या था, द्विसदनात्मक व्यवस्था कर दी गई थी भी, यानी कि केंद्र था, अब प्रांतों में तो लग गया था द्वैत शासन, और साथ ही साथ केंद्र में द्विसदनात्मक व्यवस्था कर दी गई थी, यानी कि केंद्र में दो सदन बना दिए गए थे। जिस प्रकार दोस्तों आज अपने संसद है, संसद के दो सदन है, एक तो है दोस्तों राज्यसभा, एक है लोकसभा, भी दो सदन है। उसी प्रकार केंद्र में क्या कर दिया था, द्विसदनात्मक व्यवस्था कर दी गई थी। और तीसरी व्यवस्था में केंद्र में कौन किसे उत्तरदायी होगा, वायसराय भी। केंद्र में सबसे बड़ा अधिकारी कौन था, वायसराय। राज्य में कौन था, गवर्नर भी। केंद्र में जो था सबसे बड़ा जो पोस्ट थी वो क्या थी, वायसराय की थी। अब ये व्यवस्था कैसी थी इसको देखते हैं। मान लो केंद्र है, केंद्र में क्या होगा, एक विधानमंडल होगा। केंद्र में क्या होगा, एक विधानमंडल।
और अधिकारी कौन का मुख्य है? वायसराय। अब इस विधानमंडल को दो भागों में डिवाइड कर रखा था अभी, एक तो था निम्न सदन, एक था उच्च सदन। जैसे वर्तमान दोस्तों मान लो लोकसभा निम्न सदन हो जाएगी और उच्च सदन क्या हो जाएगा? राज्यसभा। तो निम्न सदन हो गया, उच्च सदन हो गया। निम्न सदन देखते हैं पहले, इसको क्या बोलते थे? विधानसभा। निम्न सदन का नाम क्या था? विधानसभा। इसमें कुल मेंबर कितने थे? 145, 145, 145। अब इन 145 को दो तरीके से चुना जाता था अभी। 145 मेंबर्स को दो तरीके से चुनते थे। एक तो था 41 तो थे गवर्नर जनरल द्वारा मनोनीत भी। गवर्नर जनरल कह दो या दोस्तों वायसराय कह दो, पोस्ट तो एक ही थी। गवर्नर जनरल के द्वारा मनोनीत थे 41 और 104 क्या थे, ये अलग अलग विभागों से आए थे भी, अलग अलग भागों से, अलग अलग हिस्सों से आए थे आए थे भी। कौन कौन से थे वो? एक तो था सांप्रदायिकता भाग, सांप्रदायिक भाग से, एक सामान्य वर्ग जी, सामान्य वर्ग था जो, एक था विशेष भी। यानी कि 104 मेंबरों को, जिनमें से सांप्रदायिक, सामान्य और विशेष तीन हिस्सों में डिवाइड कर रखा था। अब जो राज्य परिषद थी यानी कि उच्च सदन था, ये कैसे चुनते थे? इसमें कुल मेंबर 60 60 थे भी, और जिनमें से 34 तो कहाँ से आते थे? निर्वाचित होकर, और 26 क्या थे? गवर्नर जनरल के द्वारा मनोनीत भी। यानी कि इसमें से 26 व्यक्ति तो किसके द्वारा मनोनीत होंगे? गवर्नर जनरल के द्वारा, वायसराय के द्वारा, और 34 क्या थे? निर्वाचित होकर आते थे भी। अब एक था दोस्तों ली आयोग। कौन सा आयोग आयोग था? ली आयोग। क्रिकेट का एक बहुत बड़ा खिलाड़ी दोस्तों ब्रेट ली, उसके नाम से याद हो जाएगा, बहुत फास्ट बोल रहे हैं अभी। ली आयोग आया था उस समय एक ली आयोग, ये क्वेश्चन आया हुआ है किस आयोग की सिफारिश पर? तो ली आयोग की सिफारिश पर 1926 में, ये आपको तारीख भी दोस्तों याद करनी है, आयु यही है, 1926 में सिविल सेवकों की भर्ती हेतु, सिविल सेवकों की भर्ती हेतु केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन कर दिया गया था। केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन कर दिया गया था, जिसका बाद में नाम यूपीएससी पड़े भी, संघ लोक सेवा आयोग इसका बाद में नाम हो गया था। वो केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन कब हुआ था? 1926 में। किसकी सिफारिश पर? ली आयोग की सिफारिश पर। किसके लिए? तो सिविल सेवकों की भर्ती के लिए भी। इसके जो प्रथम अध्यक्ष रहेंगे वो कौन रहेंगे? रोस बोरकर। रोस बोरकर इसके क्या रहेंगे? प्रथम अध्यक्ष रहेंगे भी। पहली बार केंद्रीय बजट को राज्य बजट से अलग कर दिया गया अभी।
पहली बार केंद्रीय बजट को राज्य बजट से अलग कर दिया गया था भी। किसकी सिफारिश पर था ये? मान लो एक क्वेश्चन आता है रेलवे बजट भी। रेलवे बजट दोस्तों इस अधिनियम के द्वारा केंद्र के बजट से अलग कर दिया गया था। रेलवे बजट भी एकवर्थ समिति, किस समिति की सिफारिश पर? एकवर्थ समिति की सिफारिश पर इस केंद्रीय बजट से अलग कर दिया गया था। क्वेश्चन आ सकता है भी केंद्रीय बजट को राज्य बजट से अलग किस अधिनियम में कर दिया गया था? तो उन्नीस सौ उन्नीस का। या क्वेश्चन आ सकता है भी केंद्रीय बजट से रेलवे का जो बजट था कब डिवाइड अलग कर दिया गया था? तो उन्नीस उन्नीस के अधिनियम में। और किस समिति की सिफारिश पर किया गया था वो? एकवर्थ समिति की सिफारिश पर अलग कर दिया गया था अभी। नेक्स्ट अभी केंद्रीय और प्रांतीय सरकारों में शक्तियों का विभाजन कर दिया गया था अभी। देखो दोस्तों आज भी अपना जो संविधान है उसमें एक संघ सूची है और राज्य सूची है, एक समवर्ती सूची है भी, कुछ है अवशिष्ट सूची है, यानी कि हर चीज की एक सीमा बना दी गई है, यानी कि सभी शक्तियों को अलग अलग डिवाइड कर दिया गया। उस प्रकार क्या था कि मान लो अब केंद्रीय और राज्य शक्तियां थी, केंद्र में कुछ पावर्स थी, कुछ पावर्स कहाँ थी राज्यों में, इन शक्तियों को अलग अलग क्या कर दिया था, विभाजित कर दिया गया था। जैसे अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के अधीन रखी गई थी भी, यानी कि जो अवशिष्ट शक्तियां थी उस पर कानून बनाने का किसका था, केंद्र सरकार का, ठीक है, केंद्र रखा गया था। केंद्रीय विषय कौन कौन से थे? रक्षा, विदेशी मामले, मुद्रा, आयात, निर्यात और कर। अब केंद्रीय मामलों में कौन कौन से विषय थे भी, केंद्रीय विषय कौन कौन से थे? एक तो था रक्षा, डिफेंस हो गया भी, विदेशी मामले, मुद्रा, आयात हो गया, इंपोर्ट हो, एक्सपोर्ट हो गया, निर्यात हो गया, या कर टैक्स वगैरह हो गए, ये किसके विषय थे सारे? एक सारे केंद्रीय विषय थे भी। नेक्स्ट देखते हैं भी, प्रांतों में क्या किया गया था? उत्तरदायी सरकार की स्थापना भी, यानी कि प्रांतों को बोल दिया गया था कि आप जो भी कानून बना रहे हो आप केंद्र के प्रति क्या रहोगे, उत्तरदायी, जवाबदेही रहोगे, आपको उस चीज का जवाब देना पड़ सकता है भी। एक प्रांतों में क्या था, उत्तरदायी सरकार थी, और इसके जस्ट उल्टा केंद्र के पास क्या था, अनुत्तरदायी, यानी कि केंद्र को किसी को कोई जवाबदेही नहीं थी, क्योंकि दोस्तों वायसराय बैठा था। अब वायसराय को ब्रिटिश संसद के प्रति उत्तरदायी करना है, करे ना करे दोस्तों मर्जी उनकी। तो प्रांतों में क्या था, उत्तरदायी सरकार थी, और केंद्र में क्या था, अनुत्तरदायी, भी कोई जवाबदेह नहीं था। भारत सचिव का जो वेतन था, अब पहले भारत सचिव कहाँ बैठकर वर्क करता था, इंग्लैंड में। उसको इससे पहले वेतन कहाँ से मिलता था, भारत के कोष से। अब इस अधिनियम के द्वारा जो भारत सचिव था जो इंग्लैंड में बैठा है ना, उसकी तनख्वाह उसको वहीं से लेनी है, ब्रिटिश कोष से क्या मिलेगा उसको, वेतन मिलेगा भी, यानी कि भारत सचिव को वेतन कहाँ से मिलेगा, उसके भत्ते कहाँ से मिलेंगे, ब्रिटिश कोष से, यानी कि इंग्लैंड से भी।
अब मताधिकार का जो अधिकार था या सांप्रदायिकता थी भी, उसको क्या कर दिया गया था, बढ़ा दिया गया था भी, यानी कि मताधिकार व सांप्रदायिकता की निर्वाचन का विस्तार कर दिया गया। 1909 में क्या हुआ था कि सिर्फ एक, एक वर्ग को भी, मुस्लिम समुदाय को अलग से पृथक निर्वाचन दिया गया था। अंग्रेज कामयाब हुए, अंग्रेजों ने क्या किया, इसको थोड़ा और बढ़ा दिया, यानी कि पहले तो मुस्लिम भाइयों को अलग किया था, अब क्या कर दिया गया था, यूरोपियंस, आंग्ल समुदाय यानी कि आंग्ल भारतीय ईसाइयों को भी, यानी कि भारतीय ईसाइयों को भी अलग से निर्वाचन का प्रतिनिधित्व दे दिया गया था, यानी कि भारतीयों को और तोड़ दिया। अब एक दोस्तों एक मंडल है दोस्तों, नरेश मंडल। ये क्वेश्चन सीधा भी आ सकता है कि नरेश मंडल की स्थापना कब हुई थी, तो सिंपल सा क्वेश्चन दोस्तों, 8 फरवरी 1921 को भी, 8 फरवरी 1921 को, सिंपल सा क्वेश्चन दोस्तों, और सीधा ही पुट हो सकता है। नरेश मंडल की स्थापना कब हुई थी, 8 फरवरी 1921 को। कहाँ हुई थी, तो दिल्ली में, वर्तमान दिल्ली में हुई थी भी। इसका जो प्रथम अध्यक्ष, सॉरी, इसका जो अध्यक्ष कौन होता था, वायसराय। इसका अध्यक्ष कौन था, वायसराय। उसका प्रथम चांसलर कौन बना था, तो बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह जी। इसके जो प्रथम चांसलर थे वो कौन थे, बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह जी। तो जन, ठीक है, अब क्या था दोस्तों, नेक्स्ट एक ही लाइन बची है कि जनता का जो मताधिकार था ना, उसको भी इसको क्या कर दिया था, बढ़ा दिया गया था भी। जनता का जो मताधिकार था इसको बढ़ाकर 3% से कितना कर दिया था, 10% भी, यानी कि जनता का जो मताधिकार की वोटिंग अधिकार था वो 3% से बढ़ाकर क्या कर दिया गया था, 10% कर दिया गया था भी। ठीक है, अब क्या है दोस्तों, ये जो 1919 का जो अधिनियम आया था वो कहां तक कारगर सिद्ध होगा, ये तो अब जो अपने पढ़ेंगे जो saiman commession है वो बता देगा, लेकिन जो saiman commession आएगा उसका पहले मुद्दा ये है कि वो क्यों आएगा। यानी कि अभी दोस्तों अपन ने जो 1919 का अधिनियम पढ़ा है ना, ये एक खोखले दावे थे जो अंग्रेजों ने भारतीयों ने रखे थे भी, ठीक है, जिसका नतीजा उन्नीस सौ सैंतालीस में उनको मिल जाएगा भी, वो यहाँ से चले जाएंगे। अब इस 1919 के एक्ट के बाद अंग्रेजों ने या ब्रिटिश ने के ये कह दिया कि आज से प्रत्येक 10 साल के बाद, आज से प्रत्येक 10 साल के बाद आपके भारत में आकर हम जांच करेंगे भी कोई अधिनियम कैसे वर्क कर रहा है, कितनी आपको सहूलतें मिली है नहीं मिली हैं। तो इस एक्ट की जांच हेतु अब एक और कानून बनाया जाएगा इंग्लैंड में, वो बनाया जाएगा saiman commession में। क्या बनाया जाएगा, saiman commession. वो saiman commession कैसे वर्क करता है उसको भी अपने पढ़ते हैं। जो saiman commession आएगा, इस पे एक सिंपल सा क्वेश्चन आता है दोस्तों कि saiman commession आने का भारत में मुख्य कारण क्या था, तो उसका उत्तर एक ही बनेगा दोस्तों, 1919 के अधिनियम की जांच करने आया था अभी। 1919 के अधिनियम की जांच करने आएगा कौन आएगा? saiman commession, जिसका भारत में बहुत ज्यादा विरोध होगा अभी। अब सबसे पहले अपने saiman commession पढ़ते हैं, उसमें क्या कुछ था वो देखते हैं। नेक्स्ट अभी saiman commession 1927 भी, यानी कि जो 1919 का अधिनियम था उसकी जांच है तो कौन सा अधिनियम आया था? saiman commession आया था। अभी कब आया था? उसके लगभग 10 साल बाद आना था, परंतु कुछ समय पहले ही आ गया था। आना था दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस या 30 में चाहिए था, लेकिन यह उन्नीस सौ सत्ताईस अट्ठाईस में ही बढ़कर आ गया था। अभी पढ़ते अभी saiman commession का उद्देश्य क्या था? saiman commession का उद्देश्य था अभी 1919 के अधिनियम की जांच करना। 1919 के अधिनियम की जांच करना। और क्वेश्चन इसका यही आता है कि saiman commession का मुख्य उद्देश्य क्या था? 1919 के अधिनियम की जांच करना। अब इसका गठन कब हुआ था? 1927 में। कहाँ? लंदन में, यानी कि इंग्लैंड में। saiman commession का जो गठन हुआ था वो तो हुआ था 1927 में और लंदन के अंदर। और भारत कब आएगा ये? 3 फरवरी 1928 को। यानी गठन कब हो रहा है? 1927 में, आया कब है? 1928 में। यह भी इसका क्वेश्चन आता है कि saiman commession का गठन कब हुआ था? 1927 उत्तर रहेगा। भारत कब आया? 1928 उत्तर रहेगा भी। ये 3 फरवरी 1928 को भारत आ गया था। इसका अध्यक्ष कौन था? Sir John Simon. Sir John Simon भी इसका क्या था? अध्यक्ष था। इसके सहयोगी कितने थे? 6 थे। और कुल कितने मेंबर थे? तो 7 थे भी। अध्यक्ष एक हो गया, सहयोगी कितने हो गए? 6 हो गए, तो कुल कितने हो गए? 7। अर्थात saiman commession में कुल कितने मेंबर थे? तो 7 थे। उनका लीडर कौन था? तो ये सर जॉन साइमन था भी। इसमें जो सातों सातों क्या थे? अंग्रेज थे। आता है इसे व्हाइट कमीशन या सर्व श्वेत कमीशन भी कहते हैं भी। क्या बोलते हैं इसको? व्हाइट कमीशन भी कहते हैं, सर्व, सर्व श्वेत आयोग भी कहते हैं भी। तो इस समय जो saiman commession भारत आया, जब saiman commession 1928 में भारत आया तो उस समय भारत का वायसराय कौन था? तो लॉर्ड इरविन भी। ये कौन था? लॉर्ड इरविन उस समय क्या था? भारत का वायसराय। और उस समय इंग्लैंड के अंदर भारत सचिव पद किसका था? वो था लॉर्ड विरकेन का। लॉर्ड विरकेन का। जब saiman commession भारत आ रहा है 1928 में, उस समय भारत की सबसे बड़ी पोस्ट पे कौन बैठा था? लॉर्ड इरविन भी। ये वही लॉर्ड इरविन रहेगा दोस्तों जिसका गांधी जी के साथ 1931 का इरविन समझौता है, ये वही है भी। और इसमें भारत सचिव पद कौन था? तो लॉर्ड विरकेन का भी। इसमें जो सदस्य थे साथ दोस्तों उनके मैंने नाम भी लिख दिए, पढ़ लेना। जैसे एक तो था saiman commession अध्यक्ष हो गया, Clement Attlee, Cadogan, Harry Levy Lawrence, Hart Sahate, George, ये जार्जे है दोस्तों, जार्जे, जार्जे लिखा हुआ किताब में दोस्तों, जॉर्ज भी लिखा हुआ है, थोड़ा देख लेना, जार्जे या जॉर्ज भी, George Lane Fox, George Lane Fox, एक आ जाएगा डोनाल्ड हवार्ड। फिर रिपीट करता हूँ, 7 मेंबर कौन कौन से हैं? John Simon, Clement Attlee, Cadogan, Harry Levy Lawrence, हाथे, जॉर्ज लेन फॉक्स और डोनाल्ड हवार्ड, डोनाल्ड हवार्ड भी। फिर भारत में इसका क्या हुआ था, विरोध हुआ था भी। जब saiman commession भारत आया था, एक भी भारतीय नहीं था, तो भारतीयों ने कहा था आप क्या जांच करोगे, आप में तो कोई भारतीय भी नहीं है, यानी कि आपकी जो जांच होगी वो निष्पक्ष नहीं होगी, उसमें पक्षपात होएगा, इसलिए इसके क्या होता है, इसका भारत में खूब विरोध हुआ था भी, ठीक है ना, पूरे भारत में विरोध होता। और इसी विरोध के चक्कर में जब यह कमीशन लाहौर पहुंचा, वर्तमान पाकिस्तान पहुंचा था लाहौर में, तो उस समय लाला लाजपत राय जी इसका विरोध कर रहे थे, जिनके ऊपर विरोध करते समय इनको लाठियां खानी पड़ी भी, अंग्रेजों ने इस पर लाठियां बरसा दी, जिस वजह से इनकी क्या हो गई थी, मृत्यु, डेथ हो गई थी भी, ठीक है ना। उन्नीस सौ अट्ठाईस में लाहौर में लाला लाजपत राय जी को लाठियां पड़ी थी, इसका क्या हुआ था, उनकी डेथ हो गई थी। और उनका कथन क्या था कि मेरे ऊपर पड़ी एक एक लाठी अंग्रेजों के ताबूत की कील साबित होगी, कील साबित होगी। ताबूत क्या था दोस्तों, शव पेटिका बोलते हैं, शव पेटिका होती है दोस्तों, ये शव पेटिका, उस शव पेटिका की क्या साबित होगी, कील साबित होगी भी। यानी कि किसका कथन था ये, लाला लाजपत राय जी का। अब जो saiman commession है उसकी जो रिपोर्ट आई थी उसमें क्या कहा गया था, एक तो भारत में संघीय व्यवस्था हो, एकात्मक ना हो, क्या हो <clears throat> भारत में क्या हो, एकात्मक व्यवस्था के स्थान पर संघीय व्यवस्था की जाए। सेकंड, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व प्रणाली निंदनीय है। ये कह रहे थे जो हम लोगों ने भारत में फूट डाला था, फूट डाली है, उसको क्या कहा गया था, निंदनीय। यानी भारत में जो सांप्रदायिक आधार पर चुनाव हो रहे हैं वो क्या थे, निंदनीय भी बुरी बात है। भारत में उत्तरदायी शासन का प्रयोग सफल नहीं हो सका भी। जो भारत में हमने क्या किया था, उत्तरदायी शासन का प्रयोग किया था, वो क्या हो रहा था, विफल हुआ था, वो सफल नहीं हुआ भी। और आखिरी दोस्तों मताधिकार का विस्तार हो। आखिरी में क्या था, मताधिकार का क्या होना चाहिए, विस्तार होना चाहिए भी। यानी कि ये था दोस्तों saiman commession. इसका मुख्य मुद्दा क्या रहेगा कि saiman commession का मुख्य मुद्दा था कि 1919 का जो भारत में जो सुधार अधिनियम आया था उसने कहाँ तक वर्क किया है, सही वर्क किया है या गलत वर्क किया है, उसकी जांच करने आए थे। लेकिन आए कौन थे, सारे के सारे अंग्रेज अधिकारी आए थे भी, सातों अंग्रेज थे। अतः इसके चलते भारत ने इसका बहुत ज़्यादा विरोध किया था, ठीक है ना, पूरे भारत में विरोध था, जिसके चलते एक नेता को हमें खोना पड़ता जिसका नाम था लाला लाजपत राय जी। लाहौर में जब वो इसका विरोध कर रहे थे। तो दोस्तों ये था हमारा आज का 1919 का भारत परिषद अधिनियम या मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम भी। उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लगा होगा। यदि हमारा चैनल आपको दोस्तों अच्छा लग रहा है तो इसे सब्सक्राइब करें, पास में लगे बेल आइकन को दबाएं, लाइक करें, शेयर करें। Thank you भी।